बॉलेवोड के किंग खान यानी शारुक खान के फिल्म जवान क्या फ्लॉक होने जा रही है इस मूवी में शारुक खान के अलावा कुछ भी नहीं है दुनिया भर में इस मूवी को लेकर इतनी चर्चाए हैं लेकिन हम इसके फ्लॉक होने की बात क्यों कर रहे हैं इसके पीछे कई कारण है जिसे सुनके आप भी यही मानेंगे कि इस मूवी को लेकर क्यों कहा जा रहा है कि इसमें सिर्फ शारुख खान के अलावा कुछ भी नहीं है चलिए विस्तार्स से इस पर बात करते हैं पहले आप जान दिजए कि यह मूवी साथ सितंबर को रिलीज होने जा रही है लोग क्यों कह रहे हैं कि शारुख खान को छोड़ जवान में सब कुछ है जो एक फ्लॉप मूवी में होना चाहिए दरसल अमिताब बच्चिन की फिल्म महान, संजीट कुमार की नया दिन नई राद, कमल हसन की दशावतार इन सभी फिल्मों में एक चीज कॉमन थी इनमें इन सभी स्टार्स के कई कई चहरे दिखाई दिये खो कई रोल में वो एक ही फिल्म में दिखे और सभी फिल्म बॉक्स ओफिस पर बुरी तरह से पिटी थी मतलब फ्लॉप हो गई थी जवान में भी कुछ ऐसा ही है, इनमें शारुक खान के साथ चहरे दिखे हैं और लोग कंफ्यूज हैं कि इतने किर्दार क्यों डाल दिये हैं, ट्रेलर देखके ऐसा महसूस हो रहा है कि जारेक्टर ने एक खिचड़ी पका दी है दर्शकों को सीधी लाइन में चलने वाली कहानिया पसंद आती हैं दरसल धाई घंटे में धेर सारी चीज़े दिखाना मुश्किल हो जाता है कोई भी सुपर डुपल फिल्म तभी होती है जब उसके कैरेक्टर्स लोगों के दिमाग में जगा बना लेते हैं जवान को ट्रेलर देख कर तो यही समझ आता है कि मूवी में कुछ समझ आने वाला नहीं है नैंतारा की बात हो रही थी कि दिपका पादपो नजर आ गए इसके अलावा एक गर्ल गैंग भी है साथ तरह के तो शारुखी नजर आ रहे हैं विलन भी दो तरह के हैं ऐसे में मूवी का स्थिचडी बनना तो तय है अगर बात करें मूवी के म्यूजिक की तो उसे भी कुछ खास पसंद नहीं किया गया है पठान में म्यूजिक कचस का जबर्दस्त था जिसकी वज़ा से लोगों की उस सुकता और भी जादा बढ़ गई थी जूमे जो पठान पर जिस तरह से शारुक ने सब को जुमाया था वह खूपसूरती इस मूवी से गायब है पठान की ग्रांट सक्सेस ने शारुक से दर्शकों की उमीद और बढ़ा दी है इसके साथ ही जवान को लेकर इतना हाइप क्रियेट हो गया है कि अगर जरा भी फिल्म कमजोर हुई तो मूवी का दुगना तय है अब देखना दिल्चस्क होगा कि जवान को लोग पसंद करते हैं या नहीं आपको ट्रेलर की ऐसा लगा कमेंट्स में जरूर बताईएगा मिलते हैं अगले वीडियो में देखते रहें लाइव यूपी न्यूस 24